नमस्कार गुड लग तुड़े के इस खास अंक्त में स्वागत है आप सभी का मैं हूँ आपके साथ शगुफता साहिल देवा और मेरा साथ देने के लिए एक बार फिर से स्टूडियो में माजूद है पंडिच चलेंद्र पंडिजी पंडिजी बहुत-बहुत स्वागत है नमस्कार तो देखिए आज के इस खास शो में हम बात करने जा रहे हैं वहम के बारे में वहम की समस्या के बारे में इसकी दिक्कत के बारे में इसको दूर करने के लिए जोतिश में आखिर क्या सारे उपाए हैं उसके बारे में विसार से बाच्चित करेंगे पंडिजी के स साथ सबसे पहले बात होगी यहाँ पर आज के गुड़लेफ मत्र की आप रास्ते में चल रही हैं और रास्ते में आपको गिरा हुआ पैसा मिल गया, सिक्का मिल गया, नोट मिल गया, रास्ते चलते समय अगर धन मिल जाए तो अपने सर पर से एक बार घुमा लेजिए clockwise या anti-clockwise और उसके बाद किसी निर्धन व्यक्ति को दान कर दीजिए करियर में जो भी परेशानिया आपकी चल रही हैं, करियर में जो भी दिक्कतें आपकी चल रही हैं, वो दिक्कतें दूर हो जाएंगी या आप ये समझिए कि रास्ते चलते आपको पैसा मिले और अगर आप उस पैसे को दान कर दें तो ये इस बात की सूचना है कि अब आपके करियर के मुश्किलें समापतो हो जाएंगी और चलिए अब बात कर लेते हैं 28 फरवरी के पंजांग के बारे में दिनांक 28 फरवरी 2023 दिन मंगलवार तिथी है फालगुन शुक्ल पक्ष की नवमी तिथी नक्षत्र है रोहिनी नक्षत्र प्रातह 7 बच के 20 मिनट तक चंद्रमा व्रिशब राशी में संचरण कर रहे हैं रात के 8 बच के 32 मिनट तक राहुकाल का समय दोपहर 3 बजे से लगभग 4 बच कर 30 मिनट तक उत्तर दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासा गुड़ खाकर और भगवान का समरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे और चलिए आज के विशे की शुरुवात करते हैं जैसे हमने शुरुवात में आपको बताया कि वहम के बारे में आज विस्तार से जानेगे पंडिजे से वहम की समस्या की पीछे आखिर कौन कौन से ग्रह होते हैं वो बताए पंडिजे वहम होता क्या है देखिए किसी भी चीज के बारे में जो चीज नहीं है या जो चीज होने वाली भी नहीं है उसको लेकर मन में चिंता पैदा करना उसको लेकर अपने मन में समस्या पैदा करना ये वहम है वहम बहुत सारी चीजों का होता है वहम आने वाले समय को लेकर होता है अपने रिष्टों को लेकर होता है बीमारियों का वहम सबसे जादा कॉमन वहम है कि आपको कोई बीमारी नहीं होती लेकिन फिर भी आपको ऐसा अनुभव होता है कि आपको ये बीमारी है और उसका जो सिंटम है उसका जो लक्षण है वो आपके शरीर में प्रकट होने लगता है तो वहम की समस्या दरसल माया है वहम की समस्या मन से पैदा होती है क्योंकि आप मन में विचार करते हैं उस चीज के बारे में जिस चीज का अस्तित्व ही नहीं है जो चीज आपके जीवन में नहीं है आप उसके बारे में मन में चिंताएं पैदा करते हैं और इसको हम कहते हैं वहम अब चुकि मामला मन का है तो जहां मामला मन का होगा वहाँ पर इसका मुख्य ग्रह हो जाएगा चंद्रमा चंद्रमा का मतलब ही मन होता है और मन अच्छा है, मन बुरा है, मन परेशान है इस सब के पीछे चंद्रमा होता है और जो माया है, जो कल्पना है उसके लिए राहु और केतु जिम्मेदार होते हैं जिनको हम छाया ग्रह कहते हैं चंद्रमा के साथ छाया ग्रहों का संबंध बने चंद्रमा राहु का संबंध बने चंद्रमा केतु का संबंध बने तो ये वहम को पुष्ट करता है और वहम को मजबूत करता है वायू तत्व की जो राशियां हैं तीन राशियां हैं वायू तत्व की मिथुन राशी तुला राशी और कुम्भ राशी मिथुन तुला और कुम्भ वायू तत्व की राशियों में सबसे ज़्यादा वहम की संभावना होती है इनको बीमारियों का वहम और रिष्टों का वहम सबसे जादा होता है इसके बाद जल तत्व की राशियों को वहम होता है जल तत्व की तीन राशियां हैं करक, व्रिष्चिक और मीन इनको अपनी सेहत को ले करके और आने वाले समय को ले करके या दुरघटना को लेकर के वहम बहुत होता है जल तत्व के जो लोग होते हैं करक वरिष्चिक और मीन वाले घर से बेटा गया पढ़ने बाहर उनके मन में ये चिंता आ जाती है कहीं दुरघटना ना हो जाए गाड़ी लेके चलाने निकले मन में एक डर बना रहता है कोई दुरघटना ना हो जाए तो इस तरह का वहम जो बीमारियों का दुरघटना का संबंधों का रिष्टों का होता है वो जादा तर वायू तत्वकी राशियों को और जल तत्वकी राशियों को जादा होता है या अगर राहू केतू का प्रभाव चंद्रमा पर जादा हो गया तो भी मन में वहम जरूर पैदा होता है मेश राशी, जैसा भी समय आपका चल रहा हो, लेकिन ये बात आप देख रहे होंगे कि परिवार का सहयोग आपके साथ बना हुआ है कारोबार में आपकी स्थिती पहले से बेहतर हो रही है, लाब हो रहा है और सबसे अच्छी बात ये है कि आपका स्वास्थ लगातार अच्छा बना हुआ है हनुमान चालिसा का अगर एक बार आप पाठ कर लें, हनुमान जी की एक बार पूजा कर लें तो निश्चित रूप से आपके दिन के मुश्किले हल हो जाएंगे शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी पृतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है वरिशब राशी स्थान परिवर्तन के योग बने हुए हैं अचानक धन का लाब इस समय आपको हो सकता है महत्वपूर काम भी इस समय आपका बन जाएगा ये संभावना दिख रही है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किलें हल हो जाएंगे शुभरंग होगा समुद्री हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90 पृतिशक सर्वोतम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुनराशी नौकरी में समस्याएं हो सकती है लिखा पढ़ी के मामले में कुछ भी लिखने में साइन करने में थोड़ी सावधानी रखिएगा और जितना संभव होगा वाहन सावधानी से चलाएंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60 पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम होगा और चली अगर आप भी पंडिजी से कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो अपना सवाल पंडिजी पहुंचा सकते हैं इमेल के माध्यम से हमारी इमेल आईडिया आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है इसे के साथ आज के शोग का पहला सवाल पंडिजी ले लेते हैं जी आज का पहला प्रश्न हमें शुकदेव जी ने लिखा है शुकदेव जी बिहार से लिखते हैं अपने पुत्र आशुतोष राणा के बारे में जानना चाहते हैं आशुतोष राणा की जन्व तारीक है 5.06.1995 जन्व का समय है रात के 1.19 मिनट जन्मस्थान है भागलपुर बिहार ये कह रहे हैं कि बेटा जो है वो बिहार प्रसाश्निक सेवा की और SSC की तयारी कर रहा है क्या बेटे को उसमें सफलता मिलेगी या किस तरह के करियर में बेटे को जाना चाहिए शुकदेव जी आपके पुत्र आशुतोष की कुंडली बनती है तुला लगन की और इनकी राशी बनती है कुम्भ राशी महादशा शनीकी और अंतरदशा सूर्य की फिलहाल चल रही है देखिए आप अपने बेटे को बिहार पब्लिक सर्विश कमीशन बीपियस्सी और SSC की तयारी करवाते रहिए आपके बेटे का सलेक्शन साल 2024 में होने की संभावना प्रबल रूप से दिखाई दे रही है थोड़ा भी प्रयास करने पर साल 2024 में सलेक्शन हो जाएगा दूसरी बात यह है कि आपके बेटे की कुंडली में बुद्ध की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है जिस वजह से कहीं न कहीं जितनी मेहनत होनी चाहिए जितना कॉंसेंट्रेशन होना चाहिए वो नई बन पा रहा है उसको बेहतर करने के लिए आप अपने पुत्र को एक पन्ना बन्वा करके पहना दें लगभग छे से आठ रती का पन्ना चांदी की अंगूठी में दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में बुद्धवार की शाम को इनको पन्ना पहना दें और नित्य प्रातह अगर ये सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं तो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा और चलिए आज के ही विश्य को आगे बढ़ाते हैं जैसे हमने पहले जाना कि वेहम होता क्या है इसके लिए कौन से ग्रह जिम्मेदार है अब ये समझते हैं पंड़ जी से की वेहम की अलग-अलग स्थितियां कैसे पैदा होती है और उनकी पहचान पंड़ जी कैसे करने जाहिए जी देखिए वेहम जो पैदा होता है उसके लिए दो चीजें जिम्मेदार हैं ग्रह दशाएं तो है ही उससे इंकार नहीं कर सकते ग्रहों का प्रभाव तो है ही दूसरा आपके परिवार का माहौल आपके आस पास की स्थिती भी वेहम के लिए जिम्मेदार होती ह अगर मान लिया राहू की वज़े से आपको वहम है और राहू की वज़े से कोई खराब योग है कुंडली में जो पर्मानेंट बना हुआ है तो वहम स्थाई हो जाता है जैसे कुंडली में चंद्रमा और केतू का या चंद्रमा और राहू का कॉंबिनेशन है और ये स्थाई रूप से बना हुआ है पर्मानेंटली बना हुआ है तो पर्मानेंटली आपके मन में वहम बना रहता है कभी कभी किसी नकारात्मक उरजा की वज़े से जिसको हम नजर लगना भी कहते हैं कि आपको नजर लग गई तो आपके मन में चिंता का एक भै का भाव पैदा हो गया वो भी वहम है ऐसा भी होता है लेकिन ये पर्मानेंट वहम नहीं होता है जब नजर उतर जाती है या नकारात्मक उर्जा का असर खतम हो जाता है तो ये वहम समापत हो जाता है दशाओं के गड़बड होने पर भी वहम की स्थितियां बन जाती हैं वैसे कुंडली में दिक्कत नहीं है लेकिन आपकी कुंडली में राहू निगेटिव है और राहू की एकदम से दशा आगई आपके पास तो आपको जितने समय वो दशा चलती है उतने समय आपके मन में वहम बना रहता है दशा शुरू होने पर वहम की शुरुबात होती है और दशा जब समाप्त होती है तो ये वहम पूरी तरह से समाप्त हो जाता है कभी कभी जाने अनजाने बिना सोचे विचारे हम कोई ऐसा रत्न पहन लेते हैं जो हमें नुकसान करता है या हमारे मन पर गहरा असर डालता है जैसे हम नीलम पहन लें हम गोमेद पहन लें हम मारिक के पहन लें और ये हमें नुकसान पहुचा दे तो भी मन में एक चिंता एक वहम की स्थिती बन जाती है मन में बेवजह की कालपनिक समस्याएं पैदा हो जाती है कभी कभी गलत मंत्रों का जब करने से भी वहम पैदा होता है मंत्र जो है वो बहुत जल्दी इफेक्टिवली आपके मन पर असर डाल देते हैं मनात तारियेत यस्तुसा मंत्र है जो मन का तारन करे वो मंत्र है तो जब आपने गलत मंत्र पढ़ा जो आपके साथ एड़ेस्ट नहीं होता है या आपने मंत्र का उच्चारन थीक तरीके से नहीं किया तो निश्चित रूप से उस मंत्र का निगेटिव इंपैक्ट भी पढ़ सकता है खासतोर से अगर ग्रहों का मंत्र हो भगवान के मंत्र के साथ इतनी समस्या नहीं है लेकिन अगर ग्रहों का मंत्र है या किसी विशेश कामना का मंत्र है और आप गलत मंत्र जब कर रही है या हो सकता है कि वो मंत्र आपके साथ सूट ना कर रहा हो तो आप मंत्र जब करेंगे आपके मन में चिंता पैदा हो जाएगी ऐसा तो नहीं कि मैंने 108 बार नहीं जपा ज़्यादा जप लिया, कम जप लिया या आपके मन में ये भाव पैदा होगा कि ये बुरा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए ये एक वहम डेवलप हो जाता है और मन्तर जप के साथ क्या है कि आप आज मन्तर जप करेंगे तो अगले 24 घंटे तक आपके मन पर उसका प्रभाव बना रहेगा तो माली आपने मन्तर जपा एक दिन और आपके मन में वहम पैदा हुआ 24 घंटे तक वो बना रहेगा और अगर आप मंत्र जब छोड़ देंगे तो वो वहम समाप्त हो जाएगा इसलिए मंत्र जब करते समय और रत्न का चुनाव करते समय ये देखना होता है कि वो आपके मन पर कैसा असर और कब असर डाल सकता है करकराशी किसी प्रियजन से आपकी मुलाकात होती दिखाई दे रही है किसी प्रियव्यक्ति से भेट होगी मान सम्मान आपको प्राप्त होगा और रुका हुआ धन आपको मिल जाएगा हनुमान चालिसा का अगर एक बार आप पाठ कर लें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंगराशी नौकरी में परिवर्तन हो सकता है आपके धन की प्राप्ती होती दिखाई दे रही है विवाह के मामलों में इस समय आपके तेजी आएगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी विवाद आपके हल हो जाएंगे तनाव कम होगा जीवन में मधुर्ता आएगी और कारोबार के मामले में व्यापार के मामले में आपको लाब होगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 पृतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है और चले बाकी की राशियों का भी हाल पंडिरी से जानेंगे अब बारी आती हैं आपका एक और सवालेने की जी अगला प्रश्न हमें मीनाक्षी जी ने लिखा है दिल्ली से लिखती हैं अपने पुत्र कार्तिक के बारे में जानना चाहती है कार्तिक की जन्म तारीख है 24 दिसंबर 2005 जन्म का समय है दो बच के 35 मिनट दोपहर में जन्मस्थान है दिल्ली ये कह रही हैं कि बेटा बारहमी कक्षा की पढ़ाई कर रहा है क्या आगे बेटा कम्प्यूटर साइंस की पढ़ाई कर पाएगा इंजीनियर बन पाएगा भविश्य कैसा रहेगा मिनाक्षी जी आपके पुत्र कार्तिक की कुंडली बनती है मेश लगन की और इनकी राशी बनती है कन्या महादशा राहू की और अंतरदशा ब्रिहस्पती की कुंडली में चल रही है देखिए आपके बेटे की कुंडली के हिसाब से निश्चित रूप से आपका बेटा इंजीनियरिंग में जाएगा और इंजीनियरिंग में भी कंप्यूटर या मेकेनिकल इंजीनियरिंग में जाने की संभावना जादा है दूसरी बात ये है कि 2024 में आपके बेटे को अच्छा कॉलेज मिल सकता है अच्छे कॉलेज में सेलेक्शन हो सकता है तो अगर 2023 में सफलता नहीं मिलती तो चिंता की बात नहीं है 2024 तक इंतजार कर लीजिएगा आपके बेटे की कुंडली में डिप्रेशन की या मानसिक अवसाद की संभावना बनती है तो अपने बेटे की मानसिक स्थितियों का बहुत ध्यान रखिएगा मेंटल लेवल का बहुत ध्यान रखिएगा किसी तरह का डिप्रेशन न हो, किसी तरह के नशे के चक्कर में न पड़े इसका ध्यान बनाये रखना बहुत जरूरी होगा क्योंकि मेंटल लेवल में थोड़ी समस्याएं दिख रही है फिलहाल आपके बेटे को किसी रत्न की आवशक्ता नहीं है लेकिन आप अपने बेटे से नित्य प्रातह सूर्य भगवान को जल चड़वाईए और अपने बेटे को बोलिए कि 27 बार सुबह, 27 बार शाम को गायत्री मंत्र का अगर जब करे तो उसके लिए बहुत अच्छा रहेगा और शली अपन्डे जी से ये जानते हैं कि नहीं आदतों की वर्षे से कई बार कई शक्स को वहम पिदा हो जाता है तो पन्डे जी ये बताईए कि कौन-कौन सी ऐसी आदते हैं जो जम्मेदार होती हैं वहम की दिक्कत को पैदा करने के लिए वो तमाम आदतें जो आपके मन पर असर डालती हैं, बुरा असर डालती हैं वो मन से संबंधित समस्याएं भी पैदा करती हैं, वो वहम पैदा करती हैं जैसे अगर आप रोज नहीं नहाते, साब सफाई से नहीं रहते तो आप निगेटिव एनरजी को अट्रेक्ट करते हैं, नकारात्मक उर्जा आपके साथ चिपक जाती है हम पूजा पाठ करने के पहले नहाते ही हैं, क्यूं? ताकि मन ज़्यादा शान तो हो सके इसलिए बिना सनान करने से नहीं नहाएंगे आप रोज, साब सफाई से नहीं रहेंगे आपको मानसिक समस्या होगी, वहम भी होगा गलत और खराब संगती में अगर आप रहते हैं, आप किसी ऐसे व्यक्ति के साथ रहते हैं जो व्यक्ति की आदतें अच्छी नहीं हैं, वो नशा करता है, वो मानस मदिरा का सेवन करता है, वो लोगों को बुरी नजर से देखता है और बुरी बातें आपके साथ शेयर करता है हम अक्सर ये समझते हैं कि हम जो खाना खाते हैं वही हमारा आहार है, नहीं हम जो देखते हैं वो हमारी आँखों का आहार है हम जो सुनते हैं वो हमारे कान का आहार है जो हम खुश्बू लेते हैं वो हमारी नाक का आहार है तो आहार आप हर जगा से ले रहें किबल खाना ये आहार नहीं होता है तो जब आप आखों से, कान से भी गलत आहार लेते हैं, गलत और खराब संगती में रहते हैं, तो मन परिशान होगा, वहम पैदा जरूर होगा अगर आप हरे वरिक्ष काटते हैं, तो याद रखिये कि यह बहुत बड़ा समस्या है, बहुत बड़ी समस्या है, इसलिए हरे वरिक्ष काटने से आपको बचना चाहिए मजबूरी है उस व्रिक्ष की वज़ा से घर गिर सकता है उस व्रिक्ष की वज़ा से किसी की जान जा सकती है तो बात दूसरी है अन्यथा जब तक संभव ना हो तब तक हरे व्रिक्ष मत काटिये बचाईए इसको, क्योंकि हरे व्रिक्ष काटने पर आप किसी का प्राण ले रहे हैं अपने लाब के लिए आपके मन पर इसका बुरा असर पड़ेगा और आपको तमाम मानसिक समस्याएं, वहम की समस्याएं परिशान करेंगे अगर आपको नशे की आदत है, तो भी आपको वहम होगा देखिए, दुनिया भर में तमाम देवी, देवताओं की पूजा, तमाम संत महात्मा, वो आपको जगाने का प्रियास कर रहे हैं आप तो जन्व जन्मांतर से सोय हुए वैसे भी हैं और अगर उसके बाद आप मदिरा पान करते हैं, नशा करते हैं, जिससे दिमागी संतुलन बिगड़ता है तो भाई, आप ये पक्के तोर पे जान लीजिए, कि आपके मन की स्थिती अच्छी नहीं रहेगी और मन की स्थिती अच्छी नहीं रहेगी, तो आपको वहम होगा, जो लोग नशा करते हैं, उनसे कभी बात करके देखिए, वो ऐसी उट पटांग और अजीब गरीब बात करते हैं, क्योंकि मन पे काबू नहीं रहता, मन क्या सोचता है, क्या चाहता है, मन कहां चलता है, ये क कंट्रोल कर पाना उनके लिए कठिन होता है, और चले इसे के सार राशी फ़ल पर वापस लोड़ते हुए, अगली तीन राशीों का वक्त भी पढ़ने जीसे जान लेते हैं, तुला राशी, स्वास्थ का अपने आपको ध्यान बनाए रखना चाहिए, सेहत पर ध्यान दें, संतान पक्ष को लेकर थोड़ी चिन्ता भी हो सकती है, इस समय, सिक्षा पर अपने विशेश ध्यान बनाए रखें, किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुण का दान कर दें, तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर होगा, शुभरंग होगा आस्मानी, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, साथ पृतिशत यानि महनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा, व्रिष्यकराशी, धन की स्थिती में सुधार होगा, सेहत में भी आपके सुधार होगा, परिवार में इस समय शुभकार्य होने के योग बन रहे हैं, किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें, तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा, शुबरंग होगा सुनेहरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी संतान पक्ष को सफलता मिलेगी नौकरी के मामले में आपका प्रमोशन होगा काम आपका बढ़ा रहेगा काम की अधिकता रहेगी हनुमान चालिसा का अगर एक बार आप पाठ कर लें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा और चलिए लोटते हैं वापस सवाल जवापके सिलसिले पर और सबसे पहले एक एहम सूचना आप सब के लिए कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं अगला सवाल ले उसके पहले आपसे एक निवेदन ये करते हैं कि बहुत बार आप हमें मेल भेजते हैं आप जनम की तारीख लिख देते हैं समय नहीं लिखते स्थान नहीं लिखते तो कृपा करके जब आप अपने सवाल भेजें तो जनम की तारीख जनम का समय और जनम का स्थान तीनों ठीक से लिखें कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपके महत्वपूर समस्या होने के बावजूद भी हम उसका समाधान आपको नहीं बता पाएंगे आपके मेल नहीं ले पाएंगे तो कृपा करके पूरा डिटेल भेजें जो महत्वपूर प्रशन होंगे हम लेने की कोशिश अवश्य करेंगे अगला प्रशन हमें भोजराम निशाद जी ने लिखा है 36 गड़ से लिखते हैं 12 नवंबर 2001 का इनका जन्म है जन्मस्थान है बलोदा बाजार 36 गड़ ये लिख रहे हैं कि मैं जीवन बीमा में सलाहकार हूँ मेरा काम अच्छा नहीं चल रहा है आगे का समय कैसा होगा काम कैसा होगा और भविश्य कैसा रहेगा भोजराम जी आपकी राशी बनती है कन्या और जो आपने जन्म का समय चुकी स्पष्ट नहीं किया है तो हमने चंद्र कुंडली और सूरी कुंडली के आधार पर समझने की कोशिश की है कि क्या करना चाहिए देखिए जो आपके लिए इंशोरेंस का काम है वो काम ठीक है आप करते रहिए जो तिश के हिसाब से बारा मार्च से आपके काम में सुधार होगा लेकिन इंशोरेंस के काम के अलामा अगर आप दवाईयों का काम करें अगर आप कपड़ों का काम करें सौंदर ये प्रसाधन का काम करें तो ये काम आपके लिए जादा बहतर होगा इस काम को करने का, इस काम को चलाने का प्रयास करें और 12 मार्च के बाद समय वैसे भी आपका बहतर दिखाई दे रहा है फिलहाल आप एक पन्ना बन्वा करके पहन लें लगभग 6-8 रत्ती का पन्ना चांदी की अंगूठी में, दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में बुद्धवार की शाम को पन्ना पहनने से आपको लाब होगा और दूसरा काम करें, रोज सुबा 108 बार गणेश जी के मंतर का जब करें ओम गंगनपतये नमह ये उपाय करें, निश्चित रूप से आपकी मुश्किले हल हो जाएंगे और चले इससे पहले हमने पंडीजी से जाना कि वहम होता क्या है इसके लिए कौन-कौन से ग्रह जिम्मेदार है दिक्कतें क्या हो सकती है अब पंडीजी से ये जानते हैं कि वहम को अगर आप दूर करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या कुछ छुपाए हैं पंडीजी, बता दिजे मन एव मनुष्या नाम कारण बंधन मोक्षयो मन ही मनुष्य के बंधन का और मुक्ती का कारण है तो वहम को दूर करने के लिए मन को ही सही करना होगा रोज सवेरे भगवान सूर्य को जल अरपित करिए डेली मौर्निंग भगवान सूर्य को जल चड़ाईए और सुबह 108 बार शांती से बैठ करके गायत्री मंत्र का जब करिए देखिए गायत्री मंत्र एक ऐसा मंत्र है जो आपके मन और आपकी आत्मा दोनों की रिपेरिंग कर देता है वो आपके संसकारों को काटता जाता है आपके मन को साफ करता जाता है आपकी सोच को बदलने की ताकत रखता है तो रोज सुबह 108 बार गायत्री मंत्र का जब करिए महीने में एक बार पूर्डिमा आती है पूर्डिमा का वरत रखिए उस दिन केवल जल पिएंगे और फल खा करके उपवास रखें या केवल लिक्विड ले करके उपवास रखें अच्छा होगा सलाह ले करके एक पन्ना या एक पीला पुखराज पहनने से भी लाब होता है इससे आपका मन मजबूत होता है आपकी सोच बहतर होती है और जब मन मजबूत होगा सोच बहतर होगी तो आप अपने मन पर काबू कर पाएंगे चंदन की सुगंद का सैंडल वुड का प्रियोग अगर आप करें चंदन की सुगंद वाली चीजों का आप प्रियोग करें या चंदन की सुगंद नियमित रूप से लगाएं तो जो आपके अंदर नकारात्मक विचार हैं या जो कल्पना में आप समस्याएं अपने मन में पैदा कर रहे हैं उन समस्याओं को दूर करना आपके लिए आसान होगा और चलिए राशिफल के सिलसले पर वापस दौड़ते हुए बात कर लेते हैं मकर कुमबर मिर राशी की मकर राशी मान्सिक स्थिती में आपके सुधार होता दिख रहा है मन आपका पहले की तुलना में बेहतर होगा करियर में लाब के योग बन रहे हैं पारिवारिक समस्याएं इस समय आपकी हल होंगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी बेवज़ा के तनाव से आपको बचना चाहिए अपने स्वास्थे का थोड़ा सा ध्यान इस समय बनाए रखें और अपने काम को मैनेज करने का प्रयास करें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मीन राशी करियर में कुछ परिवर्टन हो सकता है इस समय रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा जीवन में नए रिष्टों की शुरुवात इस समय हो सकती है हनुमान चालिसा का अगर एक बार आप पाठ कर लें आपका दिन और भी ज़्यादा वेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है और शली बार आती है एक बार फिर से आपके सवालों पर लोटने की और आज के शो का अंतिम सवाल पंडर जी जान लेते हैं जी आज का अंतिम प्रश्न हमें ख्याती ने लिखा है ख्याती जी सहारनपुर से लिखती है इनकी जन्म की तारीक है 22 नवंबर 1992 जन्म का समय है 6 बजे सवेरे जन्मस्थान है बिजन और उत्तरप्रदेश ये कह रही है कि मेरा विवाह कब होगा प्रेम विवाह होगा अरेंज मेरेज होगी अभी मैं प्राइवेट नौकरी में हूँ क्या मेरी सरकारी नौकरी लगेगी और मेरा स्वास्ती जब खराब होता है तो जल्दी ठीक नहीं होता क्या उपाय करना चाहिए ख्याती कुंडली आपकी बनती है तुलालगन की और तुलाराशी की महादशा ब्रहस्पती की और अंतरदशा चंद्रमा की फिलहाल चल रही है जोतिश के हिसाब से साल 2023 के अंत में या 2024 के आरंभ में आपका विवाह होने के योग जरूर दिखाई देते हैं और आपका विवाह आपकी अपनी इक्षा से किसी जाने पैचाने व्यक्ती के साथ होना चाहिए ये संभावना आपके लिए बन रही है अगर आप सिक्षा छेत्र में या बैंक के छेत्र में प्रयास करें तो वहाँ पर आपको गवर्मेंट जॉब साल 2024 में मिल सकती है इम्यून सिस्टम रोग प्रतिरोधक शमता आपकी बेहतर नहीं है और इस वज़़े से आप जल्दी बीमार भी पढ़ती हैं जल्दी ठीक भी नहीं होती है दो-तीन उपाय करिए अपने विवाह, करियर और स्वास्त के लिए सबसे पहले एक पन्ना बन्वा के पहनिये लगभग 6-8 रति का पन्ना चांदी की अंगूठी में दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में बुद्दवार की शाम को एक पन्ना बन्वा के जरूर पहन लें दूसरा सुबह और शाम दोनों समय 108 बार नमः शिवाय का जब करें और हर शनीवार की शाम को पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं आपकी स्थिती में सुधार होना शुरू हो जाएगा पंड़र जी अक्सर हमने देखा है कि बहुत सारे लोगों को आम तौर पर बिमारी ओं को लेकर वहम हो जाता है कि हमें ये बिमारी हो सकती है तो सवस्था में हमें किस प्रकार के उपाए करने चाहिए या पूजा करने चाहिए जिससे वहम आपके दूर हो सके वैसे तो शगुफता सामान ने उपाए वहम को दूर करने के क्या है वो हमने बता दिया लेकिन अगर आपको बीमारियों को ले करके वहम जादा होता है तो आप भगवान शिव की पूजा करिए भगवान शिव का ध्यान करिए भगवान शिव की पूजा करिए उससे आपको लाब होगा और मैं तो ये कहूंगा कि अगर बीमारियों को ले करके आपके मन में हमेशा चिंता रहती है हमेशा वहम रहता है तो आप खाते पीते चलते फिरते उठते बैठते नमा शिवाय नमा शिवाय ये जो नाम है भगवान शिव का नमा शिवाय नमा शिवाय इसका आप निरंतर जब करते रहेंगे जितना जादा से जादा इस मंतर का आप जब करेंगे नमा शिवाय को हर समय बोलेंगे हर समय कहत रहेंगे तो उससे यह होगा कि आपका मन इधर उधर जाएगा ही नहीं मन में नकारात्मक विचार आएंगे ही नहीं और किसी भी तरह के बीमारी के वहन से आप बचे रहेंगे और शलेजी के साथ पंडिजी से जान लेते हैं कि जिन तमाम लोगों का जन दिन है 28 फरवरी को उनका वक्त कैसा रहेगा जिन लोगों का जन दिन 28 फरवरी को है उन्हें हम सब की तरब से जन दिन की हार्दिक शुपकामना है आने वाले वर्ष में आपके स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं आविवाहितों का विवाह इस साल में हो सकता है लेकिन आप अपने करियर के निरड़ेयों में इस साल सावधानी रखियेगा धन की स्थिती में थोड़ा सा उतार चढ़ाओ आपके रह सकता है क्या करना चाहिए पूरे साल भर भगवान सूर्य की अगर आप उपासना करें तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और चलिए इसके साथ पंडिजी से जान लेते हैं आज की जिग्यासा की बारे में आज की जिग्यासा है कि क्या पूजा स्थान पर किसी भी ओयल का किसी भी तेल का दीपक जला सकते हैं देखिए पूजा स्थान पर सामान्यतह तिल के तेल का या घी का दीपक जलाना ज़्यादा बेहतर होता है विशेश दशाओं में खास्तोर से जब हनुमान जी की पूजा की बात आती है तब आप चमेली के तेल का दीपक जला सकते हैं लेकिन सामान्य स्थितियों में 90 प्रतिशत मामलों में पूजा स्थान पर सर्सों के तेल का दीपक नहीं जलाना चाहिए और चली इसके साथ पंड़ीजी से जान लेते हैं 28 फरवरी के शुब पहर के बारे में बात करते हैं शुब पहर की दिनांक 28 फरवरी 2023 दिन मंगलवार शुब पहर का समय है शाम को 7 बच के 30 मिनट से रात के 9 बजे के बीच में इस समय में हनुमान जी को लाल फूल अर्पित करियेगा इससे आपकी करज की और आपकी आर्थिक समस्याएं निश्चित रूप से हल होंगी लेकिन करेंगे शुब पहर में ही समय फिर से नोट करें 28 फरवरी मंगलवार शाम को 7 बच के 30 मिनट से रात के 9 बजे के बीच में और देखें इस चो में हम अक्सर बात करते हैं गुडलक राशी के बारे में तो आज की गुडलक राशी भी पंडिजी से जान लेते हैं हम आपको आज कल अलग अलग राशियों के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ के बारे में बता रहे हैं इसी क्रम में आज बात करेंगे धनुराशी की धनुराशी वालों का मानसिक और शारीरिक स्वास्थ दोनों मजबूत रहता है अच्छी मजबूत इस्थिती होती है लेकिन अक्सर जीवन में एक से दो बार इनको सरजरी से शलिचिकित्सा से गुजरना पड़ता है अगर आपकी राशी धनु राशी है और आप चाहते हैं कि आपका स्वास्थे अच्छा रहे तो नियमित रूप से भगवान सूर्य की उपासना करिए आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा अगर आपका पैसा बेवज़ा खर्च हो रहा हो पैसा आता तो हो लेकिन रुखता नहीं हो अनावश्यक खर्च होता हो क्या करना चाहिए अपने पर्स में एक चौकोर स्कुएर टुकडा सोने का या पीतल का रखिए किसी भी ब्रिहस्पती वार से इसको रखना शुरू कर दीजिए किसी भी शनीवार को कुछ सिकों का दान करिए किसी गरीब आदमी को अगर आप ऐसा नियमित रूप से करते हैं धन आएगा भी बचेगा भी अनावश्यक धन खर्च आपका नहीं होगा पंडी जे इस महा उपाई के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया धन्यवाद तो चलिए आज की इस खास एपिजोड में फिलहाल के लिए इतना ही जाज़द दीजिए बाकी खबरें जारी हैं आप देखते रहें गुट नियोस टुडे नमस्कार